36 गर्ड लोग सेवा आयोग के परिक्षा परिणाम और विवादों का ऐसा साथ है मानोचोली दामन का ऐसा इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि जितनी परिक्षाएं होती है उतने ही विवाद होते हैं परिणाम आते हैं, परिणाम वो परिस्टे लगता है और फिर विवाद करम आता जाता है। इस बार ये तत्थे जो है वो प्रासांगी किसले दिख रहे हैं क्योंकि बीते दिनों 36 गड़ में सिविल जज परिक्षा के परिणाम जो है वो आये हैं। और इन परिक्षा के परिणामों में कहीं किसी शर्मा को कहीं किसी चतुरवेदी को तो कहीं किसी दिवेदी और अग्रवाल को OBC और ST के कोटे से भरती कर दी गई है। विवादों में रहने वाले 36 गड़ लोग सेवा आयोक का दामन सिविल जज़ भरती परिक्षा में नहीं बच पाया। हलाकि इस बार विवाद अनोखे तरीके का है। इसकी चैयन सुची PSC ने कुछ दिनों पूर्वत जारी की थी। अब यह चैयन सुची नामों के आगे उलेखित जाती को लेकर वाइरल हो रही है। दरसल इस सुची में शर्मा, चतुरवेदी और परमार उपनाम अर्थात सरनेम वाले कैंडिडेट के नाम के आगे ऐसी लिखा हुआ है। तो वहीं अगरवाल नाम वाले अभ्यार्थी को OVC कैटेगरी में रख दिया गया है। हालकि PSC चेर्मैन ने विवाद को खत्म किया और उन्होंने बताया कि पूरी प्रक्रिया नियम अनुसार हुई है और सरनेम की गलत फहमी के विवाद के बाद पती का नाम लगने से पैदा हुआ है। इसमें दस्तवेजों की जाज के बाद ही परिणाम खोशित किये गए हैं। PSNA Civil Judge के 48 पदों के लिए यह परिक्षा योजित की थी। इसके लिए मुख्य परिक्षा 27 जून 2023 को योजित की गई थी। इसके परिणाम 17 अगस्त को जारी हुए थे। लेकिन आरक्षन संसोधन विवाद के चलते साक्षातकार नहीं किया गया था। वाइरल हैं।